पिछले छह दिनों से घर के चक्कर काट रहे मानसिक रोगी बंटी को समाजसेवी हितेश बंसोड़ के प्रयास और सोशल मीडिया के माध्यम से घर दिलाने में मदद मिली। चार पाँच दिन पहले रात को भंसाली तकलीफ से हितेश बंसोड़ का फोन आता है और हमारे गांव में एक अजनबी आया है, बस तस्वीर यही कह रही थी। अपनी मानसिक बीमारी के कारण वह अपनी पहचान स्पष्ट रूप से प्रकट नहीं कर सका था, जिससे उसे उसके घर पहुंचाने तथा उसकी पहचान हेतु बंटी का एक वीडियो बनाया और इसे nagpur और अन्य स्थानों पर अपने सभी दोस्तों के साथ साझा किया गया, जिसकी सहायता से बंटी को उसके घर पहुंचाने में सहायता हुई। हित ज्योति फाउंडेशन खुश है कि बंटी को उसके छोटे से प्रयास के कारण फिर से उसका घर मिला और सोशल मीडिया के सहयोग से ही यह संभव हो सका। हितेश बंसोड़ तथा हित ज्योति फाउंडेशन के कार्यकर्ता जब बंटी को जरीपटका थाने ले गए तो उसके पिता ने उसे देखकर खुशी के मारे रोने लगी। आखिर लड़का कैसा भी हो, उसके माता-पिता उसे अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करते हैं। उक्त लड़के का नाम बंटी सुधाकर बोडोले है और वह nagpur मार्टिन में रहता है। बंटी को उसके घर पहुंचाने में सहयोग करने वाले सभी का हितेश बंसोड़ और हित ज्योति फाउंडेशन के सभी पदाधिकारियों ने सोशल मीडिया पर समर्थन के लिए सभी का धन्यवाद किया। बेघर, बेसहारा, मानसिक रूप से बीमार और सड़क हादसों में तुरंत मदद के लिए हितेश बंसोड़ व उनके द्वारा स्थापित हित ज्योति आधार फाउंडेशन सावनेर जिला nagpur के सामाजिक कार्य की हर तरफ प्रशंसा हो रही है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर डुंडुले की रिपोर्ट।